दोस्तों अगर आप यहाँ पे Cricket stadium के अंदर यहाँ पे फर्स्ट टाइम यहाँ पे जाने वाले हैं तो इस video को सबसे पहले देख लेना, फिर यहाँ पे Cricket stadium के अंदर जाना। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पता नहीं होगी तो आपको यहाँ पे Cricket stadium के अंदर यहाँ पे एंट्री नहीं मिलेंगी। साथ में यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी है जो आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर यहाँ पे नहीं ले जा सकते। जी हाँ, अगर आप यहाँ पे ले जाते हैं तो आपको वहाँ पे स्टेडियम के अंदर एंट्री नहीं मिलेगी, और अगर एंट्री भी मिल जाती है और बाद में आपके पास वो चीज़ें मिलती है तो आपको फाइन भी भरना पड़ सकता है और आपको यहाँ पे शायद स्टेडियम के से बाहर निकाल दिया जाए। तो इस video को एंड तक देख लेना, मैं काफ़ी ज़रूरी और इम्पोर्टेंट यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो video को एंड तक देखते रहना। और हाँ, आप video को देखते लेकिन video को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए प्लीज़ यार video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हेलो गाइस, मेरा नाम शैलेश और Technical Shailesh यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों आज का video स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेडियम के अंदर कौन सी चीज़ें यहाँ पे अलाउ है और कौन सी चीज़ें अलाउ नहीं है वो बताने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे बता देता हूँ। अगर आप मान लो यहाँ पे फर्स्ट टाइम यहाँ पे विजिट कर रहे हैं यहाँ पे स्टेडियम के अंदर, तो यहाँ पे कुछ बेसिक यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट होती है वो आपको यहाँ पे पता भी होना चाहिए और वो आपको करनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि अगर मान लो आपने ऑनलाइन टिकट बुक किया है, कोई भी मैच आया वो टी ट्वेंटी के लिए हो, आईपीएल के लिए हो या कुछ भी टेस्ट मैच है, तो किसी भी लिए आपने यहाँ पे ऑनलाइन बुकिंग यहाँ पे किया है, तो उसके लिए यहाँ पे क्या होता है कि आप जब यहाँ पे ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं तो वहाँ पे सिर्फ कंफर्मेशन आपको मिला जाता है और वहाँ पे आपको क्यूआर कोड देखने को मिल जाता है, लेकिन वहाँ पे आपको फिजिकल टिकट नहीं मिलती, वो सिर्फ कंफर्मेशन होता है। तो यहाँ पे किसी भी मैच को देखने के लिए और स्टेडियम के अंदर एंट्री लेने के लिए आपको एक फिजिकल टिकट की ज़रूरत पड़ेगी। जी हाँ, फिजिकल टिकट के बिना आपको एंट्री नहीं मिलेगी। हाँ, कुछ यहाँ पे स्टेडियम होते हैं जहाँ पे आपको यहाँ पे फिजिकल टिकट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और वहाँ पे आपको जो आपका जो बुकिंग क्यूआर कोड होता है टिकट का वो दिखा के आपको एंट्री मिल जाती है, लेकिन ये वो कुछ ही स्टेडियम के अंदर होता है, ज़्यादातर यहाँ पे आपको फिजिकल टिकट की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपको ये पता करना है कि आप जहाँ मैच देखने जा रहे हैं वो वहाँ पर फिजिकल टिकट की रिक्वायरमेंट है या नहीं, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आपने जहाँ से यहाँ पे टिकट बुक किया है उसके जो बुकिंग का जो ये पेज होता है वो नीचे आपको वहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन देखने को मिल जाता है स्टेडियम का, तो वो आप पढ़ लेना, तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि फिजिकल टिकट की रिक्वायरमेंट है या नहीं। लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे फिजिकल टिकट की रिक्वायरमेंट होती है। अब आप सोचेंगे कि हमने तो यहाँ पे बुक किया है ऑनलाइन, तो हमको फिजिकल टिकट कहाँ मिलेंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जहाँ पे आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर मैच देखने जा रहे हैं तो वहाँ पे जो टिकट का काउंटर हुआ होता है यानी कि बॉक्स ऑफिस, जी हाँ, तो वहाँ से आप यहाँ पे जो टिकट है वो कलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको मैच के दिन आपको मिल सकता है फिजिकल टिकट, लेकिन आपको दो घंटे पहले जाना पड़ेगा, यानी कि मैच स्टार्ट होने से यहाँ पे दो घंटे पहले जाना पड़ेगा और वहाँ जाके आपका जो बुकिंग यहाँ पे कंफर्मेशन होता है वो क्यूआर कोड दिखा के आप वहाँ पे फिजिकल टिकट यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं। और कलेक्ट करने के बाद वहाँ पे आपको स्टेडियम के अंदर एंट्री मिलेगी फिजिकल टिकट के जरिए। और ख़ास बात यह है कि यहाँ पे आपका टिकट यहाँ पे फटना नहीं चाहिए, अगर मान लो फट जाता है तो भी आपको यहाँ पे जो स्टेडियम के अंदर है वो एंट्री नहीं मिलेगी। और एक और यहाँ पे बात बता दूँ, मान लो आपके पास यहाँ पे फिजिकल टिकट पहले से है तो यहाँ पे मैच के यहाँ पे दो तीन घंटे पहले आपको पहुँच जाना चाहिए स्टेडियम के वहाँ, वरना आपको शायद यहाँ पे स्टेडियम के अंदर एंट्री भी नहीं मिल सकती। तो चलिए यहाँ पे अब बात करते हैं कि कौन सी चीज़ें यहाँ पे स्टेडियम के अंदर अलाउ है और कौन सी चीज़ें अलाउ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि हमको फर्स्ट टाइम अगर हम मैच देखने जाते हैं तो हमको कुछ पता नहीं होता है और दिल्ली के अंदर हम जो हमारे जेब के अंदर यहाँ पे कुछ ना कुछ चीज़ें होती है तो उनमें से ज़्यादातर ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप स्टेडियम के अंदर नहीं ले जा सकते। तो ऐसे होता है कि आप मान लो यहाँ पे मैच देखने तो चले गए, लेकिन आपके पास कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपको स्टेडियम के अंदर एंट्री नहीं मिल सकती उस चीज़ के लिए। तो मान लो अगर आपने ये वीडियो पहले देख लिया है तो आप पहले से ही घर से ही वो चीज़ें नहीं ले जाएंगे। चलिए अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी चीज़ें आप स्टेडियम के अंदर यहाँ पे ले जा सकते हैं और कौन सी चीज़ें यहाँ पे नहीं ले जा सकते, और अगर नहीं ले जा सकते तो क्यों नहीं ले जा सकते वो भी मैं यहाँ पे उसका रीज़न यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसे होती है जो आप यहाँ पे फेंक सकते हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली स्टेडियम के अंदर दो टीम होती है, उस टीम के अंदर आप किसी एक टीम को आप यहाँ पे सपोर्ट करते हैं और सामने वाली टीम को आप सपोर्ट नहीं करते। तो कभी कभी क्या होता है कि आप, आपकी टीम अगर यहाँ पे हारने वाली है या कुछ हो जाता है और सामने वाली ज़्यादा यहाँ पे परफॉर्म करता है तो आप उसके ऊपर यहाँ पे गुस्सा वगैरह यहाँ पे हो जाते हैं। तो आप क्या करते हैं कि ज़्यादातर लोग ऐसे गुस्से वाले होते हैं तो कुछ हाथ में है तो वो फेंक देते हैं स्टेडियम के ऊपर, खिलाड़ी के ऊपर, और खिलाड़ी को चोट भी लग सकती है। तो ऐसा कुछ ना हो इसलिए यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती है वो आपको साथ में यहाँ पे ले नहीं जा सकते। तो उसके अंदर यहाँ पे क्या क्या आता है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले है पावर बैंक। पावर बैंक को भी आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर नहीं ले जा सकते। वैसे तो वो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है लेकिन वो भी नहीं ले जा सकते। अगर किसी ने यहाँ पे किसी के ऊपर फेंक दिया तो उसको चोट भी लग सकती है। इसके बाद यहाँ पे आता है दोस्तों यहाँ पे सिगरेट और यहाँ पे लाइटर, यानी कि सिगरेट और यहाँ पे लाइटर भी आप नहीं ले जा सकते, क्योंकि अगर वहाँ पे आप धूम्रपान वगैरह यहाँ पे करेंगे तो वहाँ पे शायद मान लो ज़्यादातर यहाँ पे स्टेडियम के अंदर यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें यहाँ पे फैली होती है, वायर केबल जैसा यहाँ पे बहुत कुछ होता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे शॉर्ट सर्किट भी यहाँ पे हो सकता है। इसलिए ऐसी चीज़ें भी यहाँ पे अलाउ नहीं है, या यहाँ पे आग भी यहाँ पे वगैरह यहाँ पे लग सकती है इसे सिगरेट और लाइटर की वजह से। तो ऐसा भी इसके लिए यहाँ पे यहाँ पे स्टेडियम के अंदर ये यूज़ नहीं किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे होता है यहाँ पे सेल्फी स्टिक। ज़्यादातर लोग क्या कहते हैं कि इतना बड़ा स्टेडियम है तो सेल्फी वगैरह लेने के लिए यहाँ पे जो सेल्फी स्टिक का लोग यहाँ पे ले आते हैं, लेकिन वहाँ पे अलाउ नहीं है। और साथ में यहाँ पे वो भी यहाँ पे स्टेडियम खिलाड़ी के ऊपर वो लोग फेंक सकते हैं, इसलिए वो भी यहाँ पे अलाउ नहीं है। इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करूँ यहाँ पे वुडन यहाँ पे स्टिक जो होता है वो भी यहाँ पे अलाउ नहीं है। बेसिकली ये क्यों ऐसा यहाँ पे लिखा जाता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि बेसिकली यहाँ पे जो फ्लैग होते हैं उसके साथ यहाँ पे वुडन यहाँ पे स्टिक वगैरह होता है। तो बेसिकली यहाँ पे स्टेडियम के बाहर यहाँ पे जो फ्लैग वगैरह यहाँ पे मिलता है हमारे इंडिया का वगैरह, तो वहाँ पे आप अगर जो स्टिक है वो साथ में ही फ्लैग के साथ, तो वहाँ पे आपको वो नहीं ले जाने देंगे, तो वहाँ पे आपको वो निकलना पड़ेगा और फ्लैग आप यहाँ पे ले जा सकते हैं स्टेडियम के अंदर, लेकिन उसके जो स्टिक होता है वो आप ले नहीं जा सकते क्योंकि वो भी यहाँ पे लोग फेंक सकते हैं स्टेडियम के अंदर, तो यहाँ पे ये भी आपको अलाउ नहीं है। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे सेफ ऑब्जेक्ट, वो भी आप यहाँ पे नहीं ले जा सकते। साथ में यहाँ पे जो बैकपैक होता है वो भी आपको यहाँ पे अलाउ नहीं है। मान लो आप कोई थैला वगैरह कुछ भी है आपके पास, बैग वगैरह, तो वो भी आप यहाँ पे नहीं ले जा सकते स्टेडियम के अंदर। इसके बाद अगर यहाँ पे बात करूँ यहाँ पे बॉटल, जी हाँ, पानी की बॉटल भी आप यहाँ पे नहीं ले जा सकते क्योंकि यहाँ पे स्टेडियम के अंदर जो पानी है, बॉटल है, वो मिलती है और काफ़ी हाई यहाँ पे बजट के अंदर मिलती है। मान लो यहाँ पे दस रुपये की जो बॉटल आती है वो स्टेडियम के अंदर यहाँ पे यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ के अंदर यहाँ पे मिल जाती है, यानी कि पचास पचास रुपये तक वहाँ पे आपको पानी मिलेगा। तो और साथ में ये भी होता है कि स्टेडियम के अंदर किसी ने फेंक दिया इस तरह से, और सब लोग ऐसा करते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, पहले ऐसा रूल नहीं था तब ऐसा होता था, इसलिए यहाँ पे ये सब बंद किया गया। जो कुछ चीज़ ऐसी है जो स्टेडियम के अंदर फेंकी जाए वो यहाँ पे अलाउ नहीं की जाती, इसलिए यहाँ पे ये भी अलाउ नहीं की जाता है। साथ में यहाँ पे अगर बात करूँ दोस्तों यहाँ पे अम्ब्रेला, अम्ब्रेला भी आप यहाँ पे नहीं ले जा सकते क्योंकि अगर धूप वगैरह भी हो तो लोग ऐसे भी होते जो यहाँ पे स्टेडियम के अंदर अम्ब्रेला ले जा ले जाए तो ऐसा भी नहीं होता है, तो वो भी यहाँ पे अलाउ नहीं है। और या यहाँ पे बात करें कैमरा, सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला ये क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे स्टेडियम में जाके लोग यहाँ पे फोटोग्राफी वगैरह करना भी चाहते हैं, तो इसलिए यहाँ पे कैमरा भी अलाउ नहीं है। अगर ज़्यादातर लोग इस तरह यहाँ पे कैमरा लेके आ गए और सब यहाँ पे जो पॉइंट होता है वहाँ पे खड़े रह के यहाँ पे फ़ोटो वगैरह खींचेंगे तो वो भी इसलिए यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाता है। हाँ, आप यहाँ पे अपना मोबाइल यहाँ पे स्मार्टफोन ले जा सकते हैं, फोटोग्राफी वीडियोग्राफी भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, वो भी अलाउ है। लेकिन वो ज़्यादातर अगर मान लो आप यहाँ पे सिक्योरिटी वहाँ पे होती है तो आप ज़्यादा यहाँ पे कुछ इस तरह से करेंगे तो वो भी आपको अलाउ नहीं करने देंगे। तो आप यहाँ पे बेसिकली आप अपने स्मार्टफोन ले जा सकते हो और फोटो वगैरह यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन कैमरा अलाउ नहीं है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों वेपन, वेपन आप बिल्कुल मत ले जाना क्योंकि उससे तो आप शायद केस वगैरह भी हो सकता है, आपको फाइन बना सकता है या जेल भी हो सकती है। ऐसा जो वेपन वगैरह अगर आपके जेब में है तो वो मत ले जाना, आप शौक के लिए रखते हैं तो बिल्कुल मत रखना क्योंकि उसके भी वो अगर होगी तो आपको एंट्री भी नहीं मिलेंगी। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं फूड। जी हाँ, फूड आप बिल्कुल अलाउड नहीं है, यानी कि आप साथ में कुछ भी, चाहे आप यहाँ पे मान लो कुछ व्यसन आपके पास है तो वो भी नहीं अलाउ, और फूड वूड वगैरह जो होता है वो भी आप अंदर नहीं ले जा सकते क्योंकि अंदर पहले से मिलते हैं, उनको बिजनेस करना है क्योंकि कुछ भी फूड जो होते हैं बाहर सस्ते मिलते हैं, जो इसकी जो प्राइस नॉर्मल होती है, लेकिन यहाँ पे स्टेडियम के अंदर उसकी प्राइस यहाँ पे तीन चार गुना यहाँ पे ज़्यादा होती है। मान लो मगर आप यहाँ पे जो थम्सअप वगैरह वो अंदर यहाँ पे आपको तीन तीन गुना यहाँ पे प्राइस में डबल में आपको देने को मिल जाता है, इसलिए यहाँ पे फूड वगैरह यहाँ पे इसके अंदर अलाउ नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों हेलमेट, अगर आप बाइक से जा रहे हैं तो आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर यहाँ पे हेलमेट वगैरह भी आप नहीं ले जा सकते। इसके अलावा यहाँ पे बात करें दोस्तों यहाँ पे कॉइन्स, जी हाँ, ये चीज़ ऐसी है जो आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर फेंक सकते हैं, इसलिए ये चीज़ें अलाउ भी नहीं है। यानी कि आप यहाँ पे कॉइन्स जो होते हैं चिल्लर रुपीज़, तो वो भी आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर यहाँ पे नहीं ले जा सकते, क्योंकि अगर मान लो यहाँ पे पाँच रुपये का सिक्का है, यहाँ पे दस रुपये का सिक्का है कॉइन, तो वो यहाँ पे खिलाड़ी के ऊपर फेंक सकते हैं और खिलाड़ी को यहाँ पे लग सकता है, चोट भी आ सकती है, इसलिए ये अलाउ नहीं है। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक यहाँ पे चीज़ें हैं जिसको आप अलाउ नहीं है, ज़्यादातर लोगों के पास ये होता है, तो इसलिए ये सब यहाँ पे मेंशन किया जाता है कि ये सब आपको यहाँ पे स्टेडियम के अंदर अलाउ नहीं है। सिर्फ आप अपना जो स्मार्टफोन होता है वो ले जा सकते हैं, साथ में यहाँ पे अगर आपके पास स्मार्ट यहाँ पे वॉच है तो वो भी आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जो बेसिक होता है वो यहाँ पे ऐड किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे इस तरह से अगर आपके पास इनमें से कोई भी चीज़ है जो मैं अलाउ नहीं है वो मैंने आपको बताया, तो वो आप यहाँ पे स्टेडियम के अंदर नहीं ले जा सकते, वरना आपको एंट्री भी नहीं मिलेंगी। और अगर आप ले भी गए तो अगर आपके पास ये मिल जाता है तो आपको फाइन वगैरह भी भरना पड़ सकता है। तो दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको मिलता हूँ एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।